Hello friends, this is Sanjay Trivedi and I am an English language trainer. Welcome to my YouTube channel Weekly Lesson. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Begin और Start का यूज़ कैसे करते हैं। सो, आइए देखते हैं कैसे करना है। सबसे पहले देखिए लिखा हुआ है किसी कार्य को करने लगना या करने लगा, यानी जब आप किसी काम को करने लगते हैं या करने लगें, पास्ट में अगर चला जाए तो आप इन सेंटेंसेस को कैसे बनाएंगे, इनका स्ट्रक्चर देख लेते हैं, तरीका देख लेते हैं। सबसे पहले आपको सेंटेंस बनाने के लिए सब्जेक्ट यूज़ करना है। सब्जेक्ट के बाद अगर सब्जेक्ट आपका प्लूरल है तो आप Begin का यूज़ करेंगे, अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो आप बिगिंस का यूज़ करेंगे प्रेजेंट में, और अगर आपका सब्जेक्ट पास्ट में है यानी सेंटेंस आपका पास्ट में है तो आप सब्जेक्ट कोई भी हो सिंगुलर या प्लूरल आपको Begin यूज़ करना है और साथ में आगे आपको टू यूज़ करना है और उसके बाद जो आपका वर्ब आएगा, जो एक्शन आएगा वो फर्स्ट फॉर्म में लिखना है। गॉट इट? अब Start का यूज़ देख लेते हैं कैसे करना है। Start के लिए जो स्ट्रक्चर होगा वो होगा पहले सबसे पहले सब्जेक्ट सेम, अगर प्लूरल आपका सब्जेक्ट है तो आप Start यूज़ करेंगे, सिंगुलर अगर आपका सब्जेक्ट है तो आप स्टार्ट्स यूज़ करेंगे प्रेजेंट में, और अगर सेंटेंस आपका पास्ट में है तो आप Started यूज़ करेंगे सिंगुलर या प्लूरल कोई भी सब्जेक्ट हो। और यहाँ पर आपको क्या करना होता है, जो एक्शन है, जो वर्ब है, उसमें आपको आईएनजी लगाना होता है। जब आप Begin के साथ सेंटेंस बनाएंगे तो वहाँ पर आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, लेकिन जब आप Start के साथ सेंटेंस बनाएंगे तो आप वर्ब में आईएनजी लगाएंगे। आइए कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल है मैं टीवी देखने लगता हूँ। मैं टीवी देखने लगता हूँ। सो अगर आप इसे Begin से बनाएंगे तो सबसे पहले सब्जेक्ट आई, उसके बाद आपने आई प्लूरल है इसलिए Begin यूज़ किया, फिर हमें टू लिखना है और फिर हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखनी है जो कि है वॉच, और आगे क्या देखना हूँ, टीवी। सो हमारा सेंटेंस बना I begin to watch TV. और अगर हम Start यूज़ करके सेंटेंस बनाएंगे तो ये बनेगा I start watching TV. Got it? So इस तरीके से सेंटेंसेस बनेंगे। आइए कुछ और एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। वह हंसने लगता है। वह हंसने लगता है के लिए अगर आप Begin से बनाएंगे सो हम वह से आपका सिंगुलर है इसलिए बिगिंस लिखा जाएगा, आगे टू यूज़ करना था और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी लाफ। सो सेंटेंस बनेगा ही बिगिंस टू लाफ। अब अगर Start से यूज़ करना है सो ही सिंगुलर है इसलिए एस लग जाएगा Start में, सो हो जाएगा ही स्टार्ट्स लाफिंग और एक्शन में I N G, he starts laughing. एक और एग्जाम्पल देखते हैं, लोग भागने लगे। लोग भागने लगे, ये सेंटेंस हमारा पास्ट में है सो लोग की इंग्लिश हम लिखेंगे पीपल और Begin सेकेंड फॉर्म Begin का और आगे टू और रन फर्स्ट फॉर्म में। So people begin to run. Start से बनाएंगे तो पीपल Start का पास्ट में Started हो जाएगा और एक्शन में आईएनजी लगता है Start के साथ तो रनिंग हो जाएगा। So people started running, right. आइए एक और एग्जाम्पल देखते हैं।
अगला जो एग्जाम्पल है वो है बारिश होने लगी। बारिश होने लगी। बारिश होने लगी के लिए आप क्या लिखेंगे? इट Begin to rain. और अगर Start के साथ लिखेंगे तो it started raining. Got it? यानी आप Begin के जब साथ सेंटेंस बनाएंगे सो या Begin के साथ बनाएंगे तो आप टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, लेकिन जब आप Start का यूज़ करेंगे सो वहाँ पर आप एक्शन में आईएनजी का यूज़ करेंगे। आइए देख लेते हैं कि नेगेटिव सेंटेंस कैसे बनाए जाते हैं। नेगेटिव सेंटेंस बनाने का क्या तरीका है। सो नेगेटिव सेंटेंस बनाने का स्ट्रक्चर हमारे पास यहाँ पे सामने लिखा हुआ है, इसे देखते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सब्जेक्ट यूज़ करना है। और नेगेटिव सेंटेंस में अगर सब्जेक्ट आपका प्लूरल है तो डू, सिंगुलर है तो डज, और अगर सेंटेंस पास्ट में है सो डिड का यूज़ करना है और उसके बाद आपको नॉट यूज़ करना है। फिर सेम एज Begin to और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अगर Start से सेंटेंस बनाना है तो सब्जेक्ट डू, डज या डिड पास्ट में और साथ में नॉट लगेगा, फिर Start और वर्ब में आईएनजी लगा देना है। ऐसे सेंटेंसेस के साथ नेगेटिव सेंटेंसेस नहीं बनते हैं दोस्तों, नहीं बनाए जाते हैं स्पोकन में, इसलिए यहाँ पे मैंने कोई सेंटेंस का एग्जांपल नहीं बताया है। बाकी आप बनाना चाहें तो इस तरीके से आप बना सकते हैं जो स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पर आपको दिया है। इस स्ट्रक्चर से नेगेटिव सेंटेंसेस बनाए जाते हैं, काफ़ी यूज़ होते हैं, तो उसका तरीका भी देख लेते हैं। सबसे पहले आपको Start करना होगा हेल्पिंग वर्ब से, यानी प्रेजेंट में सेंटेंस है और प्लूरल सब्जेक्ट है तो आप डू से शुरू करेंगे, सिंगुलर सब्जेक्ट है सो डज से, और पास्ट में सेंटेंस है तो डिड से आप सवाल करेंगे। आगे Begin to और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। Start से सेंटेंस बनेगा तो डू प्रेजेंट में डू डज, पास्ट में डिड, सब्जेक्ट जो भी है आपका सिंगुलर प्लूरल वो यूज़ करेंगे, Start यूज़ करें वर्ड ये लिखेंगे और फिर आप जो भी एक्शन है उसमें आईएनजी लगाएंगे। Got it? आइए यहाँ पर हम कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल हमारे पास यहाँ पर सामने दिया गया है, क्या वह चिल्लाने लगता है। सो अब यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क देख सकते हैं, यानी सवाल किया गया है। क्या की इंग्लिश जो होगी वह सिंगुलर है, इसलिए डज से सवाल पूछा जाएगा। Does he begin to shout, चिल्लाने के लिए shout, does he begin to shout, हमारा जो स्ट्रक्चर दिया था उसके अकॉर्डिंग। अब अगर हम Start से बनाएंगे तो हो जाएगा does he start shouting, does he start shouting. Got it? अगर यहाँ पर सवाल ये पास्ट में होता और लिखा होता क्या वो चिल्लाने लगा, तो हम पूछते हैं did he begin to shout, और Start से सवाल करते हैं तो हम पूछते हैं did he start shouting. Got it guys? So इस तरीके से आप Begin और Start का यूज़ करेंगे। आइए यहाँ पे मैंने कुछ सेंटेंसेस लिख रखे हैं, उन्हें देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें कौन सा सेंटेंस सही है और कौन सा गलत है।
सो, सबसे पहले देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है I started the machine an hour ago. So ये सेंटेंस सही है या गलत है? Is it right और रॉन्ग? अगला सेंटेंस भी देख लेते हैं पहले, I begin the machine an hour ago. So guys यहाँ पर Started जो सेंटेंस है वो सही है और जो Begin है वो रॉन्ग है। ठीक है, अगला जो सेंटेंस है वो है press this button to start the printer, और इसी को Begin से बनाएंगे। So press this button to begin the printer. So यहाँ पे भी गाइज Start वाला ऑप्शन आपका सही है और प्रिंटर वाला जो ऑप्शन है आपका वो गलत है। ठीक है, एक और यहाँ पर दिया गया है example, I could not start the car this morning, और Begin से बनाएंगे तो I could not begin the car this morning. So यहाँ पर भी जो Start वाला सेंटेंस है वो सही है और Begin वाला गलत है। क्यों? क्योंकि दोस्तों we use start but not begin to talk about machines, यानी जब भी आप मशीन की बात करेंगे तो वहाँ पर आप Start वर्ड यूज़ करेंगे, वहाँ पर आप Begin वर्ड का यूज़ नहीं कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे पहले सेंटेंस में मैंने मशीन की बात करी तो इसलिए यहाँ पे Start आया है। फिर प्रेस दिस बटन यानी प्रिंटर की बात करिए तो प्रिंटर भी एक it's a kind of machine, तो इसलिए यहाँ पे भी हमें Start यूज़ करना पड़ा है। और कार भी हमारी एक तरीके की मशीन है, इसलिए यहाँ पे भी हमने Start यूज़ किया। हम नहीं बोल सकते I could not begin the car, begin वो गलत होगा। गॉट इट गाइज? कुछ और ऐसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिए गए हैं, आई वो भी देख लेते हैं। देख-, देखिए लिखा हुआ है he started a new restaurant. So he started a new restaurant, तो एक Begin के साथ एक सेंटेंस दिया गया है, he began a new restaurant. अब यहाँ पर गाइज जो Started वाला हमारा जो सेंटेंस है वो सही होगा और जो Begin वाला है वो गलत होगा, यानी यहाँ पर भी हम Begin यूज़ नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि we use start to talk about creating a new business, यानी जब भी आप कोई न्यू बिजनेस क्रिएट करते हैं या क्रिएट करने की बात करते हैं कि मैंने, अ, अपना रेस्टोरेंट शुरू किया है, मैंने होटल शुरू किया है, मैंने अपनी एक शॉप शुरू करी है, कोई किसी भी तरीके का बिजनेस Start किया है, आपने शुरू किया है, तो वहाँ पे आप Start वर्ड यूज़ करेंगे शुरू के लिए, ना कि Begin यूज़ करेंगे। Is that clear? I hope so guys कि आपको Start और Begin दोनों का यूज़ समझ में आ गया होगा। So guys if you like this video then please like, comment and subscribe this channel and share this video with your friends too. Thanks for watching this video guys. See you soon with a new lesson. Till then keep getting motivation and dedication with weekly lesson. Bye bye.